Hello welcome to my channel. आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसी मेडिसिन्स के बारे में सीखेंगे जिसमें आपको पेडू में दर्द हो रहा है। तो पेडू में दर्द जब भी होता है तो उसकी कौन सी सबसे बेस्ट दवा है जो कि आपको लेनी चाहिए और कब कब आपके पेडू में दर्द होगा और इससे आपको क्या इंडिकेशंस यानी कि क्या लक्षण दिखते हैं। तो इसके टॉपिक पे आज का हमारा वीडियो लेक्चर रहेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो महिला है उसको इस तरीके से पेडू में दर्द हो रहा है और जब भी पेडू में दर्द होता है तो यहाँ पे ये जो एरिया है वहाँ पे आपको दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। तो पांच ऐसी सबसे अच्छी दवाइयों के बारे में सीखेंगे कि जो कि आपके पेडू के दर्द को इमीडिएटली ठीक कर सकती है। लेकिन सबसे पहले जानेंगे कि पेड़ों में जो दर्द होता है वो किस वजह से होता है। उसे हम एनाटॉमिकल टर्मिनोलॉजी में ये कह सकते हैं कि एब्डोमिनल पेन, यानी कि हमारा पेट का जो नीचे का हिस्सा होता है एब्डोमेन एरिया, यहाँ पे आपको दर्द रहता है। तो जब भी महिला का दर्द रहता है तो उसके कारण ये हो सकते हैं कि पीरियड्स से आपको दर्द होना, मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स, एंडोमेट्रियोसिस, जो एंडोमेट्रियल महिला की जो वॉल होती है तो ये वॉल में इन्फेक्शन हो जाना या फिर किसी कारण से ये ब्रेक हो रही है मेंस्ट्रुअल में तो उसके कारण दर्द रहता है, या फिर ओवरियन सिस्ट यानी कि जो गांठें बन रही हैं उसकी वजह से भी पेडू में दर्द रह सकता है। अब मेल की बात करें तो हर्निया जो कि एक पॉपुलर बीमारी है और दूसरी जो है वो इंजुइनल हर्निया, टेस्टिकुलर टोर्जन यानी कि जो टेस्टिकल्स होते हैं और उसके आगे का जो हिस्सा है मेंस का, उनके बीच में ये जो हम घर्षण कहते हैं या फिर कुछ तरीके से वहाँ पे चोट लगती है तो इसके कारण भी आपके एब्डोमेन में दर्द रहता है। अगर ये जो सिम्टम्स हैं वो मेल के हैं और ये है फीमेल्स के, दोनों को मिलाकर जो कंबाइंड रहता है वो ये है कि अपेंडिसाइटिस, डाइवर्टिकुलाइटिस, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज रहना, किडनी स्टोन भी हो सकता है, स्टमक में छाले पड़ना, अल्सर रहना, गैस्ट्रोएंट्राइटिस और आईबीडी या फिर आईबीएस, इन्फ्लेमेटरी बॉवेल सिंड्रोम या फिर इन्फ्लेमेटरी बॉवेल डिजीज। तो ये जो कारण है उसके कारण पेशेंट को एब्डोमिनल पेन रह सकता है।
आगे की वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम सीखेंगे कि मेरी एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है Learn With Fayeja। तो इसे आप गूगल Play Store से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज मिलेंगे। यहाँ पे एक कोर्स के एडवर्टाइजमेंट मैंने बताई हुई है आपको, जिसमें आप मेडिकल ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज़ का कोर्स ले सकते हैं। उसमें आप सीखेंगे कि किसी भी डिजीज़ के कॉजेस यानी कि किस कारण होता है, उसके लक्षण क्या है, डायग्नोसिस क्या कर सकते हैं, ट्रीटमेंट और Medicine ऑप्शंस। तो इसे जल्द ही से डाउनलोड करें, जिससे आपको कोर्स कंप्लीशन के बाद सर्टिफिकेट भी मिलेगा और ओनली टू फिफ्टी रुपीज़ में आपको वन ईयर में ये जो कोर्स है वो मिल जाएगा। तो इसे ही सीखते रहें और मुझे व्हाट्सएप के थ्रू भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं पांच ऐसी सबसे बेस्ट Medicine जो कि पेडू में दर्द को ठीक कर सकती है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है वो है मेफ्ताल स्पास। तो ज़्यादातर doctors जो है, मेडिकल स्टोर जो है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा ये जो Medicine है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब करी जाती है, जो कि ब्लू क्रॉस फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। तो ये कॉम्बिनेशन Medicine है जो कि एंटी स्पाज्मोडिक एजेंट है, यानी कि आपके जो आ, मसल्स है एब्डोमिन के, उसमें अगर आपको स्पाज्म होता है तो वो ये Medicine क्या करती है, उस स्पाज्मोडिज्म जो है उसको ठीक करके अपना काम करती है। तो इसमें दो कंटेंट हैं, जैसे कि डाइसाइक्लोमाइन और मेफेनामिक एसिड। तो डाइसाइक्लोमाइन का ten M G and mefenamic acid जो है वो टू फिफ्टी एम जी इसका सॉल्ट कंटेंट रहता है। स्पेशली एब्डोमिनल पेन यानी कि जो पेडू में दर्द होता है, डिसमेनोरिया यानी कि जो पीरियड्स के क्रैम्प्स आ रहे हैं, मेंस्ट्रुअल के दौरान आपको पेन हो रहा है और कॉल्की पेन, तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट को ये सजेस्ट करते हैं। इसकी जो डोजिंग थेरापी है वो one tablet per day patient की कंडीशंस के मुताबिक सजेस्ट करते हैं, या फिर ज़्यादा पेन हो रहा है तो एक से दो टेबलेट दिन में एक बार पेशेंट को सजेस्ट कर सकते हैं। दूसरी जो Medicine है वो ये है यहाँ पे बायोकेम की बायोस्पान। यहाँ पे आप देख सकते हैं बायोस्पान इंजेक्शंस। तो अगर ज़्यादा आपको पेन हो रहा है तो ये जो इंजेक्शन है वो इंट्रामस्क्यूलर, सबक्यूटेनियस और इंट्रावेनस के लिए यूज़ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन एम्प्यूल की आपको एम्प्यूल मिल जाएगी। तो हायोसिन ब्यूटाइल ब्रोमाइड नाम के सॉल्ट कंटेंट की इसका इंजेक्शन रहता है वन एम एल का। तो स्पेशली जो एब्डोमिनल पेन रहता है, I B S, I B S, irritable bowel syndrome pain, तो इसी कंडीशन में दी जाती है। या फिर क्रैम्प्स आ रहे हैं, पेट में आपको दर्द आ रहा है, चूक आ रही है और ऐसा डिस्कम्फर्ट सा फील हो रहा है, तो ऐसे कंडीशन में हायोसिन के जो इंजेक्शन है वो पेशेंट को दी जाती है। तो ये जो सॉल्ट कंटेंट है उसकी मैकेनिज्म ये है कि जो मसल का कॉन्ट्रैक्शन होता है उसको स्टॉप करती है और जो हमारे मसल्स हैं उसको रिलैक्स करेगी। तो आपकी मसल्स जो क्रैम्प्स के कारण जो स्टिफ हो जाते हैं, ये Medicine लेने से आपके मसल्स रिलैक्स होंगे और आपको पेन नहीं होगा। तो ये जो इंजेक्शन्स हैं वो छः साल से कम एज के जो बच्चे हैं उनमें यूज़ नहीं होती है। आप अल्टरनेटिव Medicine उनको सजेस्ट कर सकते हैं। तो इसकी जो थेरापी है वो one injections per day patient को दिया जाता है। Now video के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे इस वीडियो में देख सकते हैं, इस तरीके से पूरी कलर प्रिंटेड बुक आएगी। अगर आपको भी हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है और डिफरेंट डिफरेंट डिजीज़ के बारे में या फिर उसकी ट्रीटमेंट क्या है, डायग्नोसिस क्या है, सभी तरह की इन्फॉर्मेशन हमने इसमें दी हुई है। इसको PURCHASE करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर पे और अपनी जो बुक है वो आप घर पे मंगवा सकते हैं। थर्ड Medicine की बात करें तो वो ये है कि एलन के होम्योपैथिक ए सिक्सटी फोर, ये नंबर आप ध्यान से नोट करें, ए सिक्सटी फोर ड्रॉप्स। तो ए सिक्सटी फोर जो ड्रॉप्स है वो एब्डोमिनल पेन के लिए बनाए गए हैं। तो स्पेशली इसका यूज़ क्या है? स्पेशली इसका यूज़ ये है कि जब भी आपके एब्डोमेन में एक्यूट पेन होता है because of आपकी बॉडी में पेप्टिक अल्सर यानी कि स्टमक में, एब्डोमेन में छाले पड़ गए हैं, एक्यूट आपको पैंक्रियाटिस है, जो हमारे पैंक्रिया होता है वहाँ पे आपको दर्द रहना, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाना, appendicitis, gastritis, biliary colic and gastroenteritis. तो ऐसी कंडीशन में पेशेंट को सजेस्ट करते हैं। इसका जो डोज है वो आपको क्या करना है, किस तरीके से लेंगे, एक ग्लास ले लेना है, उस ग्लास में हमें आठ से दस ड्रॉप ए सिक्सटी फोर के इसमें डालने हैं। आठ से दस ड्रॉप डालने के बाद आपको ये जो ग्लास है वो आधे ग्लास तक पानी भर लेना है और ये जो दवा वाला पानी है वो आपको दिन में चार बार पेशेंट को कंज्यूम करने के लिए बोलना है। इस तरीके से इसकी डोजिंग रहती है। फोर्थ Medicine पे आए तो वो ये है कि कोलोस्पा। तो कोलोस्पा एबॉट फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। इसका जो सॉल्ट कंटेंट है वो है मेबेवेरिन। तो मेबेवेरिन जो है वो एंटी स्पाज्मोडिक एजेंट से क्लास के बिलोंग करती है। तो हमारी बॉडी में जब भी एब्डोमिनल स्पाज्म होता है और क्रैम्प्स होता है तो उसे हम स्पाज्मोडिक कंडीशन कहते हैं। एंटी का मतलब ये है कि ऐसे एजेंट जो उसको ठीक करती है। तो इसका यूज स्पेशली आईबीएस, जो कि मैंने आपको बता दिया पहले, irritable bowel syndrome, जिसके कारण पेप्टिक अल्सर और छाले पड़ जाना ऐसी कंडीशंस रहती है, या फिर पेट में दर्द रहना ड्यू टू स्पाज्म रहना, क्रैम्प्स और ब्लॉटिंग यानी कि गैस की बीमारी होना। तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट को मेबेवेरिन सजेस्ट करते हैं। इसका मैकेनिज्म ये है कि कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स और मस्कारिनिक जो रिसेप्टर्स होते हैं वो हमारे स्मूथ मसल्स पे अटैच रहते हैं। तो ऐसे केमिकल्स और ऐसे रिसेप्टर को ब्लॉक करती है और ये ब्लॉक करने के कारण आपको जो स्पाज्म होता है, जो पेन होता है, उससे आपको रिलैक्सेशन मिलता है। लेकिन आपको ध्यान में ये रखना है कि ये जो टैबलेट है वो आपको खाना खाने से 20 से 30 मिनट पहले लेने हैं, जिससे कि ये आपकी बॉडी में प्रॉपर तरीके से वर्क करेगा। और इसकी जो थेरापी है वो वन टैबलेट पर डे की रहती है, यानी कि पूरे दिन में आपको एक ही टैबलेट पेशेंट को लेने के लिए बोलना है। अब हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं चरक कंपनी की ओजुस टैबलेट। तो ये ओजुस टैबलेट जो है वो ब्लॉटेड फीलिंग यानी कि जो आपको गैस की बीमारी बनती है, स्टमक में पेन रहता है, स्टमक में डिस्कम्फर्ट जैसा रहता है, कभी कभार कॉन्स्टिपेशन रहना, तो ऐसी कंडीशन से आपको बाहर निकालने में हेल्प रहती है। आपका जो डाइजेशन है उसे इम्प्रूव करेगी। जब आपका डाइजेशन इम्प्रूव होगा तो आपको स्टमक डिस्कम्फर्ट जैसी और इसके रिलेटेड जितनी भी बीमारियां हैं वो उससे आपको राहत पाएगी। ये specially safe and effective medication है, वो हंड्रेड परसेंट आपको ऐसे कंडीशन से बाहर निकाल सकती है। तो इसका जो डोज है वो वन से टू टैबलेट दिन में दो बार लेनी है, यानी कि जब भी आप सुबह ले रहे हैं तो एक या फिर दो टैबलेट सुबह लेनी है और एक या फिर दो टैबलेट आपको रात में लेनी है। इस तरीके से आप ये जो टैबलेट है वो पेशेंट को सजेस्ट कर सकते हैं। Now again मैं आपको एक छोटी सी एड ब्रेक लेकर बताना चाहती हूँ। अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, ऐसे ही आपको फाइव Medicine या फिर किसी भी कोर्सेज के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरी एप्लीकेशन है Learn With Fayeja, उसे आप Play Store या फिर Apple Store से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जल्द ही से मेरे कोर्सेज़ को लीजिए और मेरे साथ ऐसे ही स्टडी कीजिए, जिसमें आपको सर्टिफिकेट भी अवेलेबल है। और मुझसे कांटेक्ट करने के लिए आप इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। इसमें भी मैंने बहुत इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशंस आपको दी है, जिससे कि आप अपने पेशेंट जो है या फिर घर पे किसी भी तरीके से होम रेमेडीज से ट्राई कर सकते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टर्न करना ना भूलें। Thank you for watching my video.